नमस्कार, मौसम चेलावास चैनल पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। यहाँ पर आपको जानकारी देंगे कि कैसा रहेगा मौसम अगले 24 घंटों के दौरान। यहाँ पर देखें तो जो तूफान बना था दाना, वह उड़ीसा के तटीय भागों से टकरा कर ये बालासोर से होते हुए कुछ अंदरूनी भागों की ओर बना हुआ है और ये तटीय किनारों से कुछ अंदरूनी धरातलीय भागों पर डीप डिप्रेशन के रूप में आज सुबह बना हुआ है। यह जल्द ही डिप्रेशन और फिर वेलमार्क निम्न दबाव बनते हुए कमज़ोर होता रहेगा। अरब सागर के दक्षिण पश्चिम दक्षिण और दक्षिण पूर्व पर भी एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र है, यानी अरब सागर पर दो चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र बने हुए हैं। उत्तर पश्चिम भारत में ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क बना हुआ है, हवाएं उत्तर पश्चिमी दिशा से आ रही है और आने वाले दिनों में भी मौसम के शुष्क बने रहने की संभावना है। हालांकि डब्ल्यूडी की वजह से कुछ जगहों पर हिमाचल, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर इन क्षेत्रों में बादल छाने के साथ ही खंड वर्षा होने की संभावनाएं बन रही हैं आने वाले दिनों के दौरान। यहाँ पर देखें तो डब्ल्यूडी की संभावनाएं जो है वो तेईस से अट्ठाईस के मध्य है। तो आज छब्बीस तारीख का समय है। एक डब्ल्यूडी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और उत्तर भारत से होते हुए गुजर रहा है, लेकिन ठीक इसी समय बंगाल की खाड़ी में बना तूफान वह उत्तर पश्चिम से नम हवाओं को खींच रहा है। तो यहाँ पर अरब सागर से नम हवाएं नहीं पहुँच पा रही है, तो इस डब्ल्यूडी का कोई विशेष प्रभाव देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि दोनों का ही संयोग इस प्रकार बना है कि एक तरफ डब्ल्यूडी और एक तरफ तूफान है, तो वहाँ पर तूफान की स्थिति जो है बिल्कुल ही नगण्य हो गई है, कमज़ोर हो गई है। छोटे छोटे स्थानों पर खंड वर्षा की स्थिति बन रही है और ये अट्ठाईस तारीख के आसपास भी रहेगी। और इसके बाद एक और नया डब्ल्यूडी लगभग तीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर के आसपास देखने को मिल सकता है उत्तर पश्चिमी भारत के हिमालयी राज्यों के करीब से होते हुए, जिसकी जानकारी आगे लगातार आपको देते रहेंगे। फिलहाल देखें तो अठारह से अट्ठाईस अक्टूबर के मध्य वाला जो समय है वो लगभग अब जो है बीतने वाला है और यहाँ पर बंगाल की खाड़ी में तूफान बन चुका है और ये कल टकरा भी चुका है और अब ये डीप डिप्रेशन के रूप में है। तो अब जो है ये जो संभावनाएं बताई गई थी एक महीने पहले से लगातार जो लिखा हुआ आप देख रहे हैं, इसको जो है कल के वीडियो से हटा दिया जाएगा। जैसे ही अट्ठाईस तारीख का समय आएगा तो ये यहाँ से हटाकर फिर आपको नए तरीके से नवंबर महीने की फिर से जानकारी दी जाएगी कि क्या नवंबर महीने में भी बंगाल की खाड़ी या अरब सागर में तूफान बनने की संभावनाएं हैं या फिर नहीं है, उसकी जानकारी दी जाएगी। फिलहाल जो ट्रैक की संभावना थी उड़ीसा के तटों की ओर ज़्यादा संभावनाएं दिखाई गई थी। आ, देख सकते हैं आप ट्रैक में अरब सागर में कुछ यहाँ पर सलाले की खाड़ी के आसपास के क्षेत्रों की ओर और, और एक पाकिस्तान गुजरात के मिले भागों की ओर, तो ये सीधा सलाले की ओर निकला है जो आगे सिस्टम बना था मजबूत होकर डिप्रेशन, डीप डिप्रेशन की कैटेगरी का। और फिर जो तूफान बना है बंगाल की खाड़ी में, ये सीधा उड़ीसा के तटीय किनारों पर टकराकर अंदरूनी भागों की ओर बढ़ रहा है, जिससे यहाँ पर कई जगहों पर अत्यंत भारी वर्षा भी देखने को मिली है, यानी कई जगहों पर पंद्रह सोलह सेंटीमीटर से बीस सेंटीमीटर तक की बारिश भी देखने को मिली और अगले चौबीस अड़तालीस घंटों के दौरान भी वर्षा की गतिविधियाँ बनी रहेगी।
और आने वाले दिनों में मौसम लगभग भारत के कई भागों से शुष्क होता हुआ दिखाई देगा। केवल दक्षिणी राज्यों में और बंगाल की खाड़ी अरब सागर में लगातार सर्कुलेशन की स्थितियाँ प्रभावी रहने से वहाँ पर वर्षा की गतिविधियाँ रहेगी, जबकि राजस्थान के क्षेत्रों में आने वाले लगभग एक सप्ताह तक या इससे भी अधिक समय तक देखें तो शुष्क मौसम की संभावना है। तो किसान भाई यहाँ पर फसल कटाई का कार्य, फसल बिजाई का कार्य कर सकते हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान अगर देखें तो अधिकतम तापमान यहाँ पर 38 डिग्री के ऊपर बना रहा और न्यूनतम तापमान कम होकर ये कुछ 16 डिग्री के आसपास बना रहा, यानी रात्रि के समय में 16 डिग्री के आसपास तापमान है, जबकि दिन के तापमान अड़तीस दशमलव सात एक डिग्री सेल्सियस के आसपास और अधिकतम आर्द्रता अट्ठासी प्रतिशत रही और न्यूनतम आर्द्रता तैंतीस प्रतिशत के आसपास रही। लगातार अब न्यूनतम आर्द्रता घटने वाली है। वायु दबाव एक हज़ार तेरह मिलीबार के आसपास। हवाएं उत्तर पश्चिमी दिशा से चार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से रही। जवाई बांध का गेज बढ़कर साठ दशमलव चार जीरो फीट तक दर्ज किया जा रहा है। लगातार पानी छलकने की वजह से अब गेज धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि जैसे जैसे हवाएं चल रही हैं वैसे काफ़ी मात्रा में पानी जो है, जो चादर है जवाई बांध की या गेट के ऊपर से होते हुए छलकते हुए निकल रहा है। तो अब जो है जो गेज बढ़ रहा था जिस गति से, उसमें भी और लगातार अब कमी आ रही है, क्योंकि पानी काफ़ी मात्रा में नीचे गिरते हुए छलकते हुए नदी में जा रहा है। तो अब ये धीरे धीरे बढ़ता रहेगा, लेकिन अब जल्द ही किसानों को यहाँ पर जो पानी देने की घोषणा हुई है उसके बाद से अब कभी भी आगे जवाई बांध की नहर खुल सकती है और नहर खुलने से फिर लगातार जल आवक जो बनी हुई थी वह जो है कोई मायने नहीं रखेगी और लगातार गेज घटता रहेगा, क्योंकि लगभग चौवालीस सौ एम सी एफ टी पानी किसानों को देने की बात हुई है। तो ये पानी जाने के बाद जो है या शुरू होने के बाद लगातार गेज घटेगा। लेकिन कुल मिलाकर देखें तो जवाई बांध अब लगभग संपूर्ण भर चुका है। अभी चार पाँच दिनों का लगभग समय रहेगा, लेकिन जल्द ही ये जो बचा हुआ बाकी का भराव क्षमता वाला एरिया है वह भी कवर होता हुआ दिखाई देगा। और कुल मिलाकर बारिश की गतिविधियों में देखें तो लगभग कोटा, उदयपुर, बांसवाड़ा और इधर भरतपुर संभाग, जयपुर, सीकर संभाग, ये सभी इलाके शुष्क बने रहेंगे। और इधर पश्चिमी राजस्थान में देखें तो बीकानेर, अजमेर के पश्चिमी इलाके हैं, पाली संभाग, जोधपुर संभाग, संपूर्ण भाग शुष्क बने रहेंगे, धूप खिली रहेगी। किसान भाई फसल कटाई का कार्य जिनको भी करना है कर सकते हैं और फसल बिजाई से संबंधित कार्य भी लगातार कर सकते हैं। यहाँ पर आने वाले दिनों में वर्षा की संभावना फिलहाल कम है। हालांकि दिवाली के आसपास मौसमी हलचल जरूर होगी, लेकिन दिवाली के बाद की स्थितियाँ कुछ यहाँ पर खंड वर्षा ला सकती हैं, जो कि उम्मीद है तीन नवंबर से लगाकर तेरह नवंबर के मध्य कुछ खंड वर्षा वाली गतिविधियाँ उत्तर पश्चिमी भारत के क्षेत्रों में राजस्थान सहित देखने को मिलने की संभावनाएं बन रही हैं, जिस पर जानकारी लगातार देते रहेंगे। फिलहाल संपूर्ण राजस्थान में शुष्क मौसम रहेगा। हालांकि जो सिस्टम गुजरात के क्षेत्रों की ओर से होते हुए कुछ खंड वर्षा वाली स्थिति पैदा करेगा जो तूफान बना था कुछ आउटर बैंड की वजह से, उसकी वजह से कुछ दक्षिण राजस्थान में बादलों की आवाजाही आने वाले दो दिनों में देखने को मिल सकती है, लेकिन वर्षा की कोई संभावना नहीं है। तो किसान भाई अपने कार्य यहाँ पर आराम से कर सकते हैं। फिलहाल अभी की जानकारी के लिए इतना ही, आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल पर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।